हाँ दोस्तों, तो आप लोग कैसे हैं? आज से हम लोग ctet का क्लास शुरू कर रहे हैं। जैसा कि आप सबों को पता होगा कि ctet का जो notification है वो आ चुका है और आप स्क्रीन में देख भी रहे होंगे कि यही notification है जो चौदह तारीख सातवां महीना और 2022 को केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा यानी central board of secondary education के द्वारा जारी किया गया है। ये ctet का notification है और इस notification को आइए पहले हम लोग देखते हैं। notification में कहा गया है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दिसंबर 2022 में जो ctet यानी केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित किया जाएगा वो सोलहवां संस्करण होगा। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात कि यह जो ctet आयोजित किया जाएगा यह सीबीटी के माध्यम से होगा, यानी ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर आधारित टेस्ट होगा, ये ऑफलाइन नहीं होगा। और इसके लिए पेपर वन या पेपर टू अगर सामान्य या ओबीसी से कोई छात्र हैं, कोई अभ्यर्थी हैं, तो उसके लिए शुल्क जो है वो हज़ार रुपया है। एससी, एसटी या विकलांग के लिए पाँच सौ रुपया है। अगर दोनों पेपर में वो आवेदन करना चाहे तो सामान्य और ओबीसी के अभ्यर्थियों के लिए बारह सौ रुपया है और एसटी, एससी और विकलांग के लिए छः सौ रुपया है। तो ये था notification जो आपके सामने है। इसके बाद हम लोग सबसे पहले इस बात को समझते हैं कि ctet जो है ये क्या है। पहले ctet के बारे में जानते हैं कि ctet क्या है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ctet एक परीक्षा है जिसका फुल फॉर्म है सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा। और इस परीक्षा को जो अभ्यर्थी क्लियर कर लेगा, इसको पास जो कर जाएगा, जो उत्तीर्ण अभ्यर्थी होगा, वो भारत के किसी भी राज्य में शिक्षक बनने की योग्यता रखता है, शिक्षक बन सकता है। और ये जो परीक्षा है ctet, यह केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड नई दिल्ली द्वारा आयोजित किया जाता है। अब ctet के लिए जो योग्यता होनी चाहिए वो क्या होगी, तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ctet जो है कक्षा एक से लेके पाँच तक के लिए जो योग्यता है वो न्यूनतम योग्यता है कि बारहवीं उत्तीर्ण हो और साथ में दो वर्षीय डीएलएड का डिग्री भी उसके पास हो। अगर कक्षा छः से आठ के लिए वो ctet का आवेदन करना चाहता है तो वह स्नातक उत्तीर्ण होना चाहिए और उसके साथ दो वर्षीय या तो डीएलएड हो या तो बीएड की डिग्री उसके पास हो। तो ये रहा ctet के बारे में जानकारी। और थोड़ा सा जानकारी प्राप्त कर लेते हैं ctet के बारे में कि ctet को जो कंडक्ट करता है वो सीबीएसई कंडक्ट करता है और परीक्षा का जो स्तर है वो नेशनल स्तर है, राष्ट्रीय स्तर है। ये परीक्षा ctet जो है वो साल में दो बार आयोजित की जाती है। इस बार जो परीक्षा का मूड होगा, जो माध्यम होगा, ऑनलाइन होगा, सीबीटी जो जैसा कि आपको पहले बताया गया है। परीक्षा की अवधि 150 मिनट है। भाषा अंग्रेजी और हिंदी दोनों होगा। वैधता कब तक है इस एग्जाम के पास करने का? तो जब तक आपका जीवन काल है इसकी वैधता है। और इसके बारे में और अधिक जानकारी के लिए आप ctet का जो आधिकारिक वेबसाइट है C TET dot N I C dot I N पर आप देख सकते हैं। कुछ और मुख्य बातें जो ctet परीक्षा के लिए आपको जानना ज़रूरी है, वो मुख्य बातें क्या है? वो मुख्य बातें ये है कि ctet के जो उम्मीदवार हैं उसके पास दो विकल्प है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन का भी वो एग्ज़ाम दे सकता है, पेपर टू का भी दे सकता है या दोनों का दे सकता है। पेपर वन का जो अभ्यर्थी है वो प्राथमिक स्तर पर शिक्षक बनने के इच्छुक हैं और जो प्राथमिक स्तर पर शिक्षक बनने के इच्छुक हैं उसे पेपर वन का परीक्षा देना होगा, पेपर वन के लिए आवेदन करना होगा। और जो सिक्स टू एट यानी प्रारंभिक स्तर पर शिक्षक बनने के इच्छुक हैं उन्हें पेपर टू का के लिए आवेदन करना होगा। जो प्राथमिक और माध्यमिक दोनों स्तर के शिक्षक बनने के लिए आवेदन करना चाहते हैं उन्हें दोनों पर अपना फॉर्म फिलअप करना होगा, आवेदन करना होगा। और ये बात ख्याल रहे कि दोनों पेपर एक ही तारीख को होगा, यानी पेपर वन भी उसी तारीख को, पेपर टू भी उसी तारीख को आयोजित किया जाएगा। और प्रश्न जो होता है वो एमसीक्यू होता है, वस्तुनिष्ठ प्रश्न होता है। आपको पहले भी बताया गया कि पचास अंक, एक सौ पचास अंकों का क्वेश्चन पेपर रहेगा और प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक होगा।
अब आपको ctet में जो प्रश्न पूछे जाते हैं उसका विवरण देखिए कि किस विषय से कितने अंक पूछे जाते हैं। बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, इससे तीस प्रश्न होंगे, अंक भी तीस मिलेगा। भाषा प्रथम जो अनिवार्य है वो भी तीस प्रश्न उससे पूछे जाएंगे, तीस मार्क्स का। भाषा द्वितीय जो ये भी अनिवार्य है, इससे तीस प्रश्न पूछे जाएंगे और वो भी तीस अंक का। गणित से तीस प्रश्न तीस अंकों का, पर्यावरण अध्ययन से तीस प्रश्न तीस अंकों का। इस तरह से कुल आपका जो विषय हो गया वो एक दो तीन चार पाँच विषय हो गया और पाँच विषय से आपको तीस तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। कुल मिलाकर के एक सौ पचास प्रश्न होंगे, एक सौ पचास नंबर होगा और एक सौ पचास मिनट आपको मिलेंगे। तो ctet पेपर टू के लिए भी जो प्रश्नों का विवरण है, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र से तीस प्रश्न तीस अंकों का, भाषा वन और टू दोनों अनिवार्य है, तीस तीस नंबर करके तीस तीस प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, गणित और विज्ञान जो है उससे साठ, दोनों को मिला करके साठ प्रश्न पूछे जाएंगे और साठ अंक होंगे। सामाजिक अध्ययन और सामाजिक विज्ञान, इससे भी साठ प्रश्न पूछे जाएंगे और इसमें साठ अंक होंगे। तो कुल मिलाकर के पेपर टू में यानी जो सिक्स से लेके एट तक, सिक्स टू एट के शिक्षक बनने के इच्छुक हैं, उसको एग्जाम में एक दो तीन चार, उसको भी पाँच सब्जेक्ट से प्रश्न पूछे जाएंगे, जिससे उसको एक सौ पचास प्रश्न पूछे जाएंगे और एक सौ पचास अंक होगा और एक सौ पचास मिनट उसको भी दिए जाएंगे। तो आज इतना ही दोस्तों, हम लोग आगे के वीडियोज़ में ctet के जो सिलेबस है उसको बहुत ही बारीकी से समझेंगे, क्योंकि ctet का सिलेबस या कोई भी एग्ज़ाम हो उसका सिलेबस जब तक आप बारीकी से नहीं समझते हैं तब तक आप उसको नहीं क्लियर कर पाएंगे, उसके एग्ज़ाम को सही से हैंडल नहीं कर पाएंगे। तो आने वाले वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि आपको समय पर मेरा वीडियो उपलब्ध हो और आप उससे लाभ उठा पाएँ। धन्यवाद।